सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया इस warm welcome के लिए 29 साल में आपने बड़े-बड़े legends को आपके अदालत में स्क्रीन पर देखा है नरेंदर मुदी से लेकर लानु यादफ तक शारू खान, सल्मान खान, राकी सावन से लेकर बाबा रामदेव तक ऐसे लोग जिनका नाम दुनिया में है यो ताकट पर लोग हैं, controversial लोग हैं, लेकिन आपने वो देखा जो आपको परदे पर दिखाई दिया, जो शोव में दिखाई दिया, लेकिन परदे के पीछे क्या हुआ, पर्दे के पीछे ये शो कैसे बना पर्दे के पीछे इन बड़े बड़े लेजन्द के क्या राज हैं ये आज मैं आपके साथ शेयर करूँगा और किसके बारे में आप जानना चाते हैं ये आप तै करेंगे कि आप जानते हैं कि आपके अदालत में कैसे कैसे लोगा आ चुके हैं तो जहां से आप कहेंगे वहां से शुरू करेंगे जिसके बारे में आप पूछेंगे आज मैं आपको खुल कर अपने दिल की बात बताओगा लालु यादव से शुरू करते हैं कि लालू यादव आपके अदालत में पहले महमान थे और मेरे लकी मुसकर थे। पहली आप लालू यादव आपके आने वाले थे तो उसमें वो बिहार के छीφ मिनिस्टर थे। उस जमाना ऐसा था कि हम आपके अदालत को रिकॉर्ड करने के लिए एक स्टूडियो हायर किया फिल्म सिटी में, सेट लग रहा था, लाइटिंग हो रही थी, कुछ पक्ता नहीं था, ये बात है, 12 फरवरी 1993 की, मुझे सुबार 10 बजे स्टूडियो पहुंचना था, 10 से 12 तक रहसल करनी थी, 12 बजे पहरी रिकॉर्डिंग लालु जादे पर नहीं होनी थी, सरदार खुश के लिए हमने ओडियन्स सिंस्टीफंद के स्टूडेंट, SRCC के स्टूडेंट, Mirandhaus की लड़कियां जो तैयार होके आये थे, जज नमिता गोकले, बहुत बड़ी लिटररी फिगर थी वो, लेकिन सब कुछ बदल गया, लालु यादव ने मुझे करीब साड़े दस बजे फ अब मेरे तो प्रांट सूख रहे थे कि कैसे होगा, मैं उनको कुछ कहता, इससे पहले उन्होंने फोन रख दिया, मुबाइल पून का जमाना नहीं थे अब बिहार भंस उन्होंने फोन किया था, मैंने दोबारा फोन किया, उन्होंने का वो तो स्टूडियो के लिए निकल यह हमारा PCR है, यह यह है, तो बोले बहला रहे हैं, क्या, शुरू करें, ऑडियेंस आयूई थी, वो तो खुश्वन सिंग के हिसाब से आयूई थी, जज जो आयूए थी, वो खुश्वन सिंग के साब से आयूई थी, तो लालु जी को मैं स्टूडियो के छट पी लेगा, म तो सारे लोग जिन्होंने आदे कपड़ से पहने हुए थे और पूरे मिट्टी से से पहने हुए थे वो स्टूडियो में आ गए और लालू जी जी का इनको ओडियोंस में बिठाईए तो ओडियंस में कॉंट्रास्ट था एक तरफ अच्छे काईवाई लगाएवे स्टूडेंट और एक तरफ ये लालू जी के फेवरेट लोग खैर किसी तरह से शुरू किया पहला सवाल मैंने पूछा इतनी देर में एक साफ दोड़ते दोड़ते आये और इसाब नार्यल नह मैं नारे लिया और स्टूडियो के फ्लोर के बीच में पेख दिया वो फटा तो चारों तरफ उसका पानी बिखर गया तो डिरेक्र साब ने का भी जब तक पानी नहीं सुख जाता पैचे जाएंगे तो रिकॉर्डिंग शुरू नहीं हो सकती तो हेर ड्रायर लेकि वो सु जाया मैंने का आप आजाये वो बैठी शुरू हुआ अब मैंने पहला सवाल पूछने के कदम बढ़ा था दर्वादा खुला कुल्दीप नहर आ गए किसने उनको फोन कर दिया था ओई मैनू की करना वई तो मैंने का जिए आप जया जाएं फिर मैं नमिता गोकली पास गय मैंने का मैडम वो कुल्दीप नहर साब आगे हैं कहते हैं प्रोस्यक्यूटर प्लीज टेक और प्लेस वो अपने आप को जच समझने लगी थी अब बड़ी मुश्किल से मैंने उनको रिप्रेश किया फिर मैंने उनको का देखिया आपको कुश्वन जी बुला रहे है जो रिकॉर्ड हुआ जो देखा वो तो आपने स्क्रीन पर देखा लेकिन जब रिकॉर्डिंग खतम हो गई तो जो डैरेक्टर साब थे वो मेरे पास आए सब ने का बड़ा अच्छा प्रोग्रम होगा कमाल कर दिया आपने तो यह जवा दे लालू जी ने यह सब वो एक प्रोग्राम रिकॉर्ड हुआ